कहते हैं ना, देर आए दुरुस्त आए। भारत ने कुछ ऐसा ही किया है। 60 बिलियन डॉलर के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है भारत ने। तो वहीं चाइना के लिए ये सांप सूंघने वाली बात है। जानेंगे चाइना के ऊपर एक और गाज गिरा है भारत का। तो वहीं दूसरी तरफ अब हो गया है Gwadar Port पर हमला। पाकिस्तान में इतनी उथल पुथल क्यों मची हुई है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सबसे पहले बात करें भारत के एक्शन की, तो दरअसल का पिछले साल से ही भारत की कई कंपनियां भारतीय सरकार से रिक्वेस्ट कर रही थी और उनका कहना था कि इस मामले में आप ध्यान दीजिए, हमें अच्छा खासा नुकसान हो रहा है और ये नुकसान हम झेल नहीं पा रहे हैं, हमारी इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, फैक्ट्रियां बंद हो जाएगी। नुकसान क्या था तो आपको बता दें, चाइना के द्वारा बनाए गए फैब्रिक यानी जो धागे होते हैं और धागों से जो कपड़ा बनता है, तो चाइना बड़ी मात्रा में डंप कर रहा था फैब्रिक को, जिसकी वजह से इंडस्ट्री ने कहना शुरू कर दिया सरकार को कि आप इस मामले में ध्यान दीजिए, वरना कहीं हमारे साथ ऐसा ना हो जाए कि हम यहाँ पर बर्बाद हो जाएं। अब इसके पार्ट में अगर देखेंगे तो भारत में कौन-कौन से हैं जो इस तरीके से सप्लाई करते हैं फैब्रिक को, यानी कि कपड़ों को, तो इसमें आपको जो बड़े नाम दिखेगा, सबसे टॉप पे नाम दिखेगा वो चाइना का दिखेगा, उसके बाद इंडोनेशिया का दिखेगा और उसके बाद थाईलैंड वगैरह का दिखेगा, कोरिया का, जापान का दिखेगा। इसी चीज़ को लेकर संस्थानों ने रिक्वेस्ट करा था कि आप यहाँ पर एक्शन लीजिए, वरना कहीं ऐसा ना हो कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि ये जो मात्रा है ये लगातार बढ़ती जा रही है, जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। 2023 से ही ये मामले उठाए जाते थे और साथ ही इनका ये भी कहना होता था कि ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ही क्वालिटी इनकी ख़राब होती है, इसके बावजूद ये भारत में बिक रहे हैं, चूँकि सस्ते हैं, हमारे लिए मुश्किलें खड़ी हो रही है। आप इनको ध्यान दीजिए और इन पर एक्शन लीजिए, वरना हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत मुश्किल खड़ी हो जाएगी। ऐसे ही कई सारे बयान दिए गए और भारत सरकार से रिक्वेस्ट किया गया कि ये जो हो रहा है ये अच्छा नहीं हो रहा है। अब जाकर ये देखने को मिल रहा है कि भारत सरकार ने मिंट की एक खबर देख सकते हैं जिसमें क्वालिटी ऑर्डर पेश किया है और उसके तहत कहा है कि क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर के अंदर आने चाहिए कम से कम 2000 प्रोडक्ट, यानी कि इनके द्वारा टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कुछ भी अगर भेजा जा रहा है तो उनको चेक किया जाएगा, उनको देखा जाएगा कि वो पूरी तरीके से क्वालिटी में आते हैं कि नहीं आते हैं, वरना फिर उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाएगा। भारत की टेक्सटाइल इंडस्ट्री को भी भारत सरकार काफ़ी तेज़ी से आगे लाना चाहती है और यही वजह है कि भारत सरकार यहाँ इस मामले में टेक्सटाइल इंडस्ट्री को लेकर कोई भी तरीके का समझौता नहीं करना चाहती है। भारत का खुद का मार्केट है, करीब 60 billion man made textile sector है जिसको कि भारत सरकार संभालना चाहती है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, अपने 60 बिलियन डॉलर के इस मार्केट को भारत खोना नहीं चाह रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। अभी अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मामला सुलझा नहीं था बॉर्डर पर कि यहाँ दूसरा एक्शन शुरू हो गया है Gwadar Port पर। बलूचिस्तान में ग्वादर बंदरगाह अज्ञात हमलावरों ने जबरदस्त गोलीबारी की है और पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बंदूकों और विस्फोटकों से लैस अज्ञात हमलावर अचानक से पाकिस्तान में Gwadar Port अथॉरिटी परिसर में घुस गए, फिर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। कथित तौर पर हमलावर पोर्ट के अंदर स्थित इमारत में घुस गए। स्थानीय सुरक्षा कर्मियों ने इलाके की घेराबंदी कर जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी और कहा जा रहा है कि दो बंदूकधारी भी इस दौरान मारे गए। परिसर के अंदर से जोरदार धमाकों और जबरदस्त फायरिंग आसपास का इलाका दहल गया। जीपीए पाकिस्तान के तीसरे सबसे बड़े बंदरगाह के निर्माण स्थल ग्वादर बंदरगाह की मेजबानी के अलावा विभिन्न सरकारी प्रतिष्ठानों के रूप में कार्य करता है। ये हमला ग्वादर बंदरगाह पर हुआ, जहां चीनी इंजीनियर इस समय व्यापक निर्माण कार्य में लगे हुए हैं। ये बंदरगाह महत्वाकांक्षी चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे का हिस्सा है, जो बीजिंग के बीआरआई का केंद्र बिंदु है। यहाँ बड़ी संख्या में चीनी कर्मचारी भी काम कर रहे हैं। चीनी ठिकानों पर पहले भी पाकिस्तान में कई आतंकवादी समूहों द्वारा हमला किया जा चुका है। अगस्त 2023 में बंदूकधारियों ने ग्वादर में चीनी श्रमिकों के एक काफिले पर हमला किया और अलगाववादी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने हमले की जिम्मेदारी ली थी। इस घटना के बाद चीनी कर्मियों की सुरक्षा भी खतरे में आ गई थी। आपको बता दें, चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर परियोजना में ग्वादर बंदरगाह बेहद महत्वपूर्ण है। ये अरब सागर तक चीन की पहुंच के लिए बेहद अहम बंदरगाह है। पिछले साल दिसंबर में पाकिस्तान और चीन ग्वादर बंदरगाह को सीपेक के तहत लाने के लिए राजी हुए थे। दोनों देशों ने मिलकर ये समझौता किया था कि वो ग्वादर बंदरगाह की पूरी क्षमता का सीपेक के तहत इस्तेमाल करेंगे, जिससे पाकिस्तान और चीन दोनों को फायदा होगा। सीपेक प्रोजेक्ट पाकिस्तान के बलूचिस्तान में Gwadar Port को चीन के शिनजियांग प्रांत से जोड़ता है। ये चीन की महत्वाकांक्षी अरबों डॉलर के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की प्रमुख परियोजना है। चीन पाकिस्तान के बीच सीपेक परियोजना की शुरुआत साल 2013 में हुई थी। आपको बता दें, इस हमले के बाद एक बार फिर से चाइना सहम जाएगा। क्यों सहम जाएगा? क्योंकि चाइना को पहले भी अपने लोगों की सिक्योरिटी को लेकर बड़ा टेंशन रहा है। यहाँ पर कहा जा रहा है इसकी जो ज़िम्मेदारी है, ज़िम्मेदारी बीएलए ने ली है, यानी कि बलूच लिबरेशन आर्मी ने ली है कि हमने ये चीज़ किया है। चाइना पहले से भी पाकिस्तान को इस बात को लेकर आगाह करता रहा है, सिक्योरिटी के मामले में हमारा जो है ध्यान रखो आप आप यहाँ पर हर चीज़ों पर ध्यान रखोगे ताकि हमारे नागरिक यहाँ सुरक्षित रहें। अब देखने को ये मिल रहा है कि यहाँ पर फिर से इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं। अब जैसे जैसे ये चीज़ें हो रही है वैसे वैसे चाइना की नींदें उड़नी शुरू होंगी, क्योंकि इस परियोजना में अब अगर और भी ज़्यादा पैसे लगाता है तो फिर ये परियोजनाएँ उसे बैकफायर करने वाली हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वैसे आपको बता दें, कहा जाता है कि चाइना यहाँ पर बहुत बड़ा गेम खेल रहा था और इस बड़े गेम में चाइना बुरी तरीके से खुद ही फंस गया है। कई बार तो ये कहा गया कि सीपेक परियोजना को नहीं शुरू करेगा चाइना, लेकिन हर बार ये देखने को मिल जाता है कि चाइना भारत के खिलाफ भारत के पड़ोसी को तैयार रखना चाहता है और इस क्रम में कई बार मदद करता रहता है। और इस मदद का परिणाम ये है कि फ़िलहाल के लिए ये चीज़ें चल रही हैं। पर आपको बता दें, जो चीज़ें हुई हैं इस चीज़ के बाद एक बार फिर चीनियों के अंदर दहशत महसूस हो गई होगी, क्योंकि ग्वादर परियोजना को चलाते भी चाइना के नागरिक ही हैं। ग्वादर को लेकर तो इन्होंने बहुत कुछ प्लान कर लिया था, जिस तरीके से हम्बनटोटा पोर्ट है कुछ वैसा ही करेंगे, पर यहाँ चीज़ें एकदम से उल्टी होती हुई नज़र आ रही हैं। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर ज़रूर बताएँ। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।